नमस्कार, मैं हूं अमित, स्वागत है आपका अपने इस चैनल पर। इंडिया में हर साल लगभग डेढ़ लाख लोगों की डेथ Road Accident से हो जाती है। 2018 में लगभग 1,51,000 लोगों की डेथ हुई, 2019 में 1,54,000 की डेथ हुई, 2020 में हालांकि आंकड़ा थोड़ा रिड्यूस हो गया क्योंकि लॉकडाउन था, फिर भी हर साल औसतन लगभग डेढ़ लाख लोगों की डेथ Road Accident में हो जाती है। यदि किसी व्यक्ति की डेथ Road Accident में हुई है और ऐसा एक्सीडेंट ड्राइवर की रैश और नेग्लिजेंट ड्राइविंग की वजह से हुआ है, तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति के डिपेंडेंट जो पेरेंट्स भी हो सकते हैं, उसके बच्चे हो सकते हैं, वाइफ हो सकती है, वो उस व्हीकल जिससे ये एक्सीडेंट हुआ है उसके ड्राइवर, ओनर और यदि वो व्हीकल इंश्योर्ड है और इंश्योरेंस पॉलिसी की किसी कंडीशन का ब्रीच नहीं है तो ऐसी स्थिति में इंश्योरेंस कंपनी से क्लेम ले सकते हैं, Compensation ले सकते हैं। तो आज के इस टॉपिक में हम ये कैलकुलेशन सीखेंगे कि Compensation को कैलकुलेट कैसे किया जा सकता है। इसे हम बिल्कुल आसान भाषा में सीखने की कोशिश करेंगे। यदि किसी बच्चे को ऐड, सब्सट्रैक्शन, डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन और परसेंटेज आता है तो वो भी इस कैलकुलेशन को बड़ी ही आसानी से कर सकता है। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो please do subscribe my channel. तो चलिए थोड़ी मैथमेटिक्स करते हैं। यदि किसी व्यक्ति की Road Accident में डेथ हो जाती है, या व्यक्ति में मेल या फीमेल कोई भी हो सकता है, दोनों ही स्थिति में सेम फार्मूला अप्लाई होता है। तो यदि किसी व्यक्ति की Road Accident में डेथ हो जाती है तो ऐसी स्थिति में वो जो कमाई करके देता वो उसकी फैमिली को नहीं मिलती, इसे ही लॉस ऑफ इनकम कहते हैं। इसी की Compensation के रूप में कैलकुलेशन करके फैमिली को दी जाती है। तो हम यहाँ प्रिज्यूम करते हैं एक फैमिली है जिसमें एक हस्बैंड है, वाइफ है और दो बच्चे हैं, यानी फैमिली में टोटल चार लोग हैं और हस्बैंड की monthly income twelve thousand rupees per month है। अब कानून के अनुसार ये माना जाता है कि कोई व्यक्ति जो भी इनकम कर रहा है उसमें समय के साथ बढ़ोतरी होगी, क्योंकि हर व्यक्ति तरक्की करता है और इनकम को जनरेट करता है, बढ़ाता है, उसका प्रयास करता है। तो इसके लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये तय कर दिया कि यदि कोई व्यक्ति परमानेंट जॉब में है और उसकी उम्र 40 वर्ष से कम है तो ऐसी स्थिति में उसकी इनकम में जो इंक्रीज होगा वो 50% होगा। इसी प्रकार यदि उस व्यक्ति की एज 40 से 50 के बीच में है तो ऐसी स्थिति में उसकी इनकम 30% इंक्रीज होगी। यदि 50 से 60 वर्ष की उम्र के बीच में है तो उसकी इनकम 15% इंक्रीज होगी और 60 वर्ष से ऊपर है तो ऐसी स्थिति में कोई इनकम इंक्रीज नहीं होगी। वह व्यक्ति जिसकी डेथ हुई है, यदि वो फिक्स सैलरी पे है, सेल्फ एम्प्लॉयड है या बिजनेस करता है, ऐसी स्थिति में उसकी सैलरी में जो ऐड होता है वो इस प्रकार से होता है कि यदि डेथ के समय उसकी एज 40 से कम थी तो उस स्थिति में उसकी सैलरी में 40% का इंक्रीज होता है। यदि जिसकी डेथ हुई है उसकी एज 40 से 50 के बीच में थी, ऐसी स्थिति में उसकी सैलरी या मंथली इनकम में 25% इंक्रीज होता है। यदि उसकी एज 50 से 60 के बीच में थी, ऐसी स्थिति में उसकी सैलरी या इनकम में 10% इंक्रीज होता है। और यदि उसकी उम्र 60 से अबव थी तो ऐसी स्थिति में सैलरी या इनकम में कोई भी इंक्रीज नहीं किया जाता है।
ये Compensation जो कैलकुलेट किया जाता है, जो भविष्य की सैलरी को देखते हुए हम अमाउंट ऐड करते हैं, इसे फ्यूचर प्रोस्पेक्ट कहा जाता है। और Compensation क्लेम करने के लिए Motor Vehicle Act में क्लेम फाइल करना होता है जो संबंधित कोर्ट में फाइल होता है। यहाँ हमने जो एग्जाम्पल लिया है, इसमें जिस व्यक्ति की Road Accident में डेथ हुई है उसकी एज है 32 इयर्स और उसकी मंथली इनकम है 12,000 रुपीज़, जो कि उसकी बिजनेस इनकम है। ऐसी स्थिति में चूंकि उसकी परमानेंट जॉब नहीं है तो उसकी इनकम में 40% इंक्रीज होगा, क्योंकि उसकी एज 40 इयर्स से बिलो है। तो यदि 12,000 का हम 40% निकालते हैं तो वो अमाउंट आता है 4800 रुपीज़। तो उसकी मंथली इनकम में ये पार्ट ऐड हो जाएगा, तो ये दोनों ऐड होके बनते हैं 16,800 रुपीज़। अब यदि कोई व्यक्ति जिंदा रहता तो ऐसी स्थिति में वो फूड भी कंज्यूम करता, कपड़े भी पहनता, व्हीकल भी यूज़ करता, यानी उसके काफ़ी पर्सनल एक्सपेंसेस भी होते। तो ये जो पर्सनल एक्सपेंसेस हैं ये उसकी मंथली इनकम से डिडक्ट किए जाएंगे। इस संबंध में कानून की स्थिति यह है कि यदि वो व्यक्ति जिसकी डेथ हुई है उस पर डिपेंडेंट की संख्या 1 से 3 तक है तो ऐसी स्थिति में कुल इनकम का 1/3 डिडक्ट होगा। यदि उस पर डिपेंडेंट की संख्या 4 से 6 है तो ऐसी स्थिति में कुल इनकम का 1/4 डिडक्ट होगा। इसी प्रकार यदि उस पर डिपेंडेंट की संख्या 6 से ज़्यादा है तो ऐसी स्थिति में 1/5 अमाउंट डिडक्ट होगा। यहाँ जो एग्जाम्पल हमने लिया है उसमें जिस व्यक्ति की Road Accident में डेथ हुई है, एक तो उसकी वाइफ उस पर डिपेंडेंट है, 2 बच्चे हैं, यानी कुल 3 लोग उस पर डिपेंडेंट हैं। ऐसी स्थिति में उसकी कुल इनकम में से 1/3 अमाउंट उसकी पर्सनल एक्सपेंसेस के रूप में डिडक्ट होगा। 16,800 का 1/3 आता है 5600 रुपीज़। तो इस 5600 को हम जो मृतक व्यक्ति है उसकी मंथली इनकम में से डिडक्ट कर देंगे। तो 16,800 में से जब हम 5600 को डिडक्ट करेंगे तो ये अमाउंट आ जाएगा 11,200 रुपये। तो ये उस व्यक्ति की मंथली इनकम आ गई जो कि निकल के आई 11,200 रुपये। तो एक महीने की इनकम 11,200 रुपये है, तो उसकी एक साल की इनकम होगी 11,200 इंटू ट्वेल्व, तो ये अमाउंट निकल के आ जाएगा 1,34,400 रुपये, one lakh thirty four thousand four hundred rupees. यदि किसी व्यक्ति की डेथ 32 इयर्स की एज में हो जाती है तो ऐसी स्थिति में भविष्य में वो कितने वर्ष और कमाएगा, इस चीज़ को तय करने के लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने National Insurance Company versus Pranay Sethi के मामले में डेविस प्रिंसिपल को मान्यता देते हुए एज वाइज एज ग्रुप के अकॉर्डिंग एक स्लैब बना दिया। उसमें यह तय कर दिया कि किस एज ग्रुप का व्यक्ति अगले कितने साल तक और कमाएगा। ये स्लैब आपको अभी स्क्रीन पर नजर आ रही होगी। इस टेबल के अनुसार वह व्यक्ति जिसकी डेथ हुई है, यदि उसकी उम्र 15 से 20 वर्ष के बीच में है तो ये माना जाएगा कि वो 18 साल और कमाता, जिसे हम मल्टीप्लायर भी कहते हैं। अर्थात यदि 15 वर्ष से 20 वर्ष की उम्र के किसी व्यक्ति की डेथ हुई है तो ऐसी स्थिति में 18 का मल्टीप्लायर अप्लाई होगा। इसी प्रकार 21 वर्ष से 25 वर्ष की स्थिति में 18 का मल्टीप्लायर अप्लाई होगा, 26 से 30 के बीच में 17 का मल्टीप्लायर अप्लाई होगा, 31 से 35 के बीच में 16 का मल्टीप्लायर अप्लाई होगा। आप चाहें तो इस टेबल का एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
वह व्यक्ति जिसकी डेथ हुई है उसकी एज हमने 32 इयर्स ली है। ऐसी स्थिति में 16 का मल्टीप्लायर एप्लीकेबल होगा, तो हम उस व्यक्ति की ईयरली इनकम को 16 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो उसकी टोटल इनकम निकल के आ जाएगी इक्कीस लाख पचास हज़ार चार सौ रुपये। तो इतना इनकम का लॉस उसकी फैमिली को हुआ। इसके अलावा फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ फ्यूनरल एक्सपेंसेस के दिलवाए जाते हैं, उसके साथ ही fifteen thousand loss of estate के दिलवाए जाते हैं। यहाँ पे वाइफ ने अपने हस्बैंड को खोया है, ऐसी स्थिति में लॉस ऑफ कंसोर्टियम के फोर्टी थाउजेंड एडिशनल दिलवाए जाते हैं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने national insurance company versus Pranay Sethi के मामले में ये तय कर दिया है कि फ्यूनरल एक्सपेंसेस के जो फिफ्टीन थाउजेंड हैं, लॉस ऑफ कंसोर्टियम के जो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ हैं, लॉस ऑफ स्टेट के जो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ हैं, इसमें हर तीन साल बाद टेन परसेंट की बढ़ोतरी होगी। लेकिन हम यहाँ पे इसे एक बार सेवेंटी थाउजेंड ले लेते हैं और जो अमाउंट हमारे पास था उसमें ये सेवेंटी थाउजेंड ऐड करते हैं तो जो Compensation अमाउंट है वो आ जाता है बाईस लाख बीस हज़ार चार सौ रुपये। इस अमाउंट पर कोर्ट द्वारा मामले के फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस को देखते हुए इंटरेस्ट भी इम्पोज किया जाता है। तो ये Compensation वो वाइफ और बच्चे पाने के अधिकारी हैं। इसके अलावा दो चीज़ और ध्यान रखने की है कि इनकम की जब कैलकुलेशन की जाती है तो इनकम में से इनकम टैक्स को माइनस किया जाता है। और यदि कोई व्यक्ति अपनी इनकम प्रूव नहीं कर पाता है या उसके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, ऐसी स्थिति में उसकी इनकम की कैलकुलेशन मिनिमम वेजेज एक्ट के अनुसार की जाती है, जो हर स्टेट में अलग-अलग होते हैं। उसी मिनिमम वेजेस के अकॉर्डिंग उसकी सैलरी या इनकम फिर तय की जाती है और उसी के अकॉर्डिंग Compensation की कैलकुलेशन की जाती है। तो आज के इस टॉपिक को यहीं ख़त्म करते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। यतो धर्मस्ततो जय है।